रगवर सरकार के जharkhand में फिल्म निती की घुश्ना और फिल्म निर्माताओं को शबसीडी दिये जाने की पहल के बाद जharkhand में जहां निर्माता निर्देश्कों का फिल्म बनाने को लेकर रुज्छान बढ़ा है वहीं देवनगरी देवघर में भी फिल्मों के प्रती निर्माता निर्देशकों का आकर्षन बढ़ने लगा है मनोरम प्रकृतिक छटाओं के बीच इस्तित देवघर फिल्म निर्वताओं के लिए लोकेशन के लिए एक बहतर जगह मानी जा रही है देखिए रिपोर्ट की फिल्म का क्रेज बढ़ने लगा और आज यहां फिल्में भी बनने लगी और लगातार कई फिल्मों की शुटिंग हो रही है कई निर्माता तो यहां अपना बेस कैम भी खोलने जा रहे हैं इसी 2002 से धेशन सोच रही थी कि यहां पर ल्वी बने यहां की प्राकुर्ति खुबसूरती को बाहर तक जाये यहां ज्यारकन में इतने अच्छे जोकेशन है यहां के बारे में मुंबाई के लोग बऊट नहीं जानते हैं मैं चाती थी मुंबई से जादा मूवी यहां बने मैं हमेसा यहीं सोची हूँ और मुझे मतलब सुक्रुभुजार हूँ रगुबर्दास सरकार जी का कि उन्होंने अच्छी नीती दी सबसीटी का अगर सबसीटी नहीं दिये दिये होते तो पोडूसर यहा सबाभ उठा रहे हैं इस नीती की वज़े से बहुत सबसेड़ के अगर कर्कार हें जो नहीं आ सकते सामने मल्टिप्लेक्स खोले जाने से हो चुकी है आज देवघर में सलंथाल परगना का पहला मल्टिप्लेक्स खुल चुका है वहीं दूसरी तरफ कई सिनेमा घर मालिक भी अपने सिनेमा घरों को फिर से दीन वापस आने वाले हैं मेरी पहली फिल्म नेक्सलाइट बन चुकी है जो जुलाई और फर्स्ट एगस्त में रिलीज हो जाएगी और मेरी लेडी सिंखम जो है वो बस दस पंदर दूरी कंदर देवघर में फिल्मों के निर्मान होने से यहां के स्थानिय कलाकार भी काफी उत्साहित नजरा रहे हैं बॉलिवुड के कई कलाकार यहां अपना महुर्द कर रहे हैं ऐसे में बोचपुरी फिल्मों का क्रेज और फिल्मों के प्रती लोगों का अकरसन बढ़ रहा है अस्थानिय कलाकार भी कहते हैं कि उनकी हैसियत नहीं है कि वह मुंबई जैसे बड़े सहरों में जाकर अस्च कुल मिलाकर देवघर बाबा मंदीर और प्रेटा कस्थल के लिए तो माना ही जाता है लेकिन अब फिल्म निर्माताओं के लिए एक बेहतर लोकेशन के लिए भी जाना जाएगा इसके लिए लोग सरकार को धन्यवाद दे रहे हैं क्योंकि यहां फिल्मों के निर्मान होने से ना सिर्फ अस्थानिय कालाकारों को बेहतर मौका मिल रहा है बलकि इससे रोजगार की संभावनाएं भी पैदा हो रही हैं देवघर से सुनिल कुमार की रिपोर्ट